जय हिंद दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी पुलिस भर्ती कोई प्रक्रिया जहाँ तक है दो महीने के अंदर इनका पेपर हो जाएगा। आप लोग जैसे जानते होंगे, आप अपनी तैयारी रखें ताकि आप सिलेक्शन लें ज़रूर। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि इसमें चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसमें हिंदी हो गया है, आप मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, आपका तीन सब्जेक्ट पे पूरा कमांड होना चाहिए, मैथ, रीजनिंग, हिंदी और जीएस पे आप थोड़ा बहुत अगर पकड़ रहेगा तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा। तो आपको कैसे कवर करना है अभी से, आप जैसे जानते हैं हिंदी में सैंतीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसमें आपको पहले जितना चैप्टर हैं चैप्टर वाइज आपको कंप्लीट करना है बढ़िया से। कोई क्वेश्चन जहाँ से पूछा जाता है हिंदी में चैप्टर वाइज आपको कंप्लीट पूरा करना है, कोई क्वेश्चन ना छूट पाए। आपको अगर कंप्लीट जैसे कर लेते हैं आप पूरा एक प्रैक्टिस सेट लगाएंगे पूरा हिंदी का, खाली सैंतीस क्वेश्चन का आप लगाएंगे। और इसके बाद आप रीजनिंग के बाद देखें तो इसमें पूछा जाता है पचास से पचपन क्वेश्चन, तो इसमें आप पूरा चैप्टर जितना चैप्टर पूछा जाता है उसको आप कंप्लीट करेंगे बढ़िया तरीके से। और इसके बाद आपको जैसे कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद आपको सेट लगाएंगे एक, आप कहाँ पे गलत कर रहे हैं उस चैप्टर को आपको कवर करने का ज़रूरत है फिर से बढ़िया तरीके से, जहाँ पे गलती हो रही है, कोई चैप्टर हो नॉर्मल वर्क या रीजनिंग का कोई चैप्टर हो या कोई चैप्टर हो या लॉजिकल को हो, चाहे जो चैप्टर आपको उसको कंप्लीट कर लेना है। ऐसे आपको मैथ को करना है, मैथ को आपको पहले जितना चैप्टर पूछा जा रहा है उतना चैप्टर आप कवर करेंगे। इसका बाद सेट लगाएंगे, कहाँ पे गलत हो रहा है किस चैप्टर में, उसको आप चैप्टर को ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करेंगे, आप उसके प्रैक्टिस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, आपका उस चैप्टर का भी कवर हो जाता है। इसके बाद आपको जी के जी एस उठा लेना है। जी के जी एस आपको पॉलिटी और इकोनॉमी और आपका यूपी जी के पूरा कंप्लीट करना है बेहतरीन। वहाँ से आपको यूपी जी के के आठ से दस क्वेश्चन मिलते हैं देखने का, तो सबसे ज़्यादा यूपी जी के पे फोकस रहेगा। उसके बाद पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री, आपको जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है वही टॉपिक आप कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना है। कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसी को आपको टॉपिक उठा लेना है, उसी को आपको कवर करना है। आपका ऐसे अगर चारों सब्जेक्ट करते हैं तो आपका डेफिनेटली स्कोर बढ़ेगा, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। तो जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में नेक्स्ट।